कि इंपॉर्टन कोश्टन डियू एंसी वेव और रेगुलर दोनों के लिए ठीक है यूनिट वन के इंपॉर्टन कोश्टन देखते हैं पहले हम पहला कोश्टन है हमारा लोक達 क्या है बहत ये लोक तंतर के संदर में इसकी प्रासंट्र दिकता की वखावत है ठीक है फिर आपको बताना है कि लोकतंतर में प्रासंगिकता क्यों, उसके भी मैंने आपको पहले बता चुका उप किसले वीडियो में लोकमत कि जरूरी है供ानी घरी तका का Q2 भारती लोकतंत्र में जनमत का क्या महत्व पूएРИकार अगर प्रासंगिकता आता है जब भी आपको वही answer लिखना है और अगर math आता है जब भी आपको वही answer लिखना है ठीक है थर्ड है हमारा लोकमत को परिभासित कीजिए इसकी उप्योगीता तता विशेष्टाव की विवेशना कीजिए यहीं लोकमत का अर्थ बताना है और definition बतानी है फिर इसका क्या उप्योग है ठीक है और क्यूं ज़रूरी है हमारे लिए और विशेष्टावी बतानी है फोर्थ question है हमारा बीसवी शताबदी में एक विशे के रूप में लोकमत के विकास की व्याक्या करें व्यावार वाद से इसके संबंदों की चर्चा करें यह भी important question है इसका answer में आपको PDF दे दूँ ठीक है question 5 हमारा जन्मत के अब धान्डना की व्याक्या कीजिए क्या आपको लगता है कि यह लोकतंत्रिक व्यवस्ता में महत्मापोर बुमी का निवाता है सेंप्लिंग क्या होती है सोध में प्रियोग होने वाली स्यंपलिंग टक्ट्निक की विएशना केती है यह इनी जो भी सैंपलिंग स oppose स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग हो गई ठर्डे माट स्कुली क्या है इसने chi क्या है और सेंप्लिंग के क्या गोड़ और क्या दोश्य मैंने आपको कल एक पेडियो भेजी थी उसके अंदर आपको इनके आंसर भी देखने को मिलें ठीक है फूर्थ हमारा स्नॉबल सेंप्लिंग से आप क्या समझते हैं यह आपका शौट कुष्चन आएगा स्नॉबल सें unit 3 होफ हमारी सर्वेकश ननुसंदान इसके important question है साक्षतकार क्या है साक्षतकर के प्रकार तथा विविन टकनिकों को abundant करें यानि interview क्या है interview कितने टेकनी के कितने परकार के इंटर्विव होते हैं फॉर्म सफ इंटर्वी यह को यहां पर बतानी है यह भी माप को कर आचुकं पहले हैं साक्षतकार क्या है साक्षतकार आयोजीट करते समय किन पेढ़ों और प्रक्रियाओं को ध्यान में रखना चाहिए यह जब साक्षतकार का हम साथानिया रखनी चाहिए हमें लिखनी है फॉर्थ हमारा निश्पक्षता तता इसपर्ष के संदर में सरवेक्षन शोथ के अंतरगत प्रशनावली की गुडवत्ता हूं को बिसलेशन कीजिए यानि एक निश्पक्ष और इसपर्ष प्रशनावली क्या हो सकती है यानि एक एक अच्छी प्रस्णावली आप कह सकते हैं यानि एक अच्छी प्रस्णावली के क्या गुड़ है और क्या विशेशता है या आपको बता रहे हैं यह आपको मैं पहले बता चुका हूँ Q5 है मारा एक अच्छी प्रस्णावली की क्या विशेशता है प्रशनावली प्रतिदर्शन शोत को किस परकार प्रभावित कर सकती यानि वही कुश्चन है कि आप एक अच्छी प्रशनावली क्या है और यह सेंप्लिंग को या सेंप्लिंग को या एक रिसर्च को कैसे प्रभावित कर सकती है अगर आपके अच्छी कुश्चनेर होगी ज यहनी फ्रस्वारी कितने टाईप की होती है quesnare kisnare इंgan कितने टाफ की होती है structured questionnaire यह मैं आपको बता चुगा हूं और कौंड कॉंसी टैक्निक है इसकी टैलिफानिक कुछट्ब्र, email कुछट्ब, यह मैं आपको पहले ही बता चुगा हूं close ended questions आपको देखने को यह वाला question, short man देखने को मिलेगा, और 8 था अमारा open ended question, यह भी आपको short में देखने को मिलेगा, यह दो question जो है, हमारे short में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, childhood फिफ्त हैं हमारा चुनावो की व्याक्या unit five के हमारे important question है मद्दान चोद में भविष्य मांनी की संभावनों तता सीमाओं का परिक्षण कisée polling research में भविष्य मांनी की क्या क्या संभावना है और क्या का सीमा है इसमें आपको बताना है मद्दान शोद में भविश्य मानी के क्या नुक्सान है यानि पिट फॉल्स आफ पॉलिंग रिसर्च यह आपको बताना है में पॉलिंग पॉलिंग क्या होता है और पॉलिंग पॉलिंग और पॉलिंग क्या होता है तो यह हमारे इंपॉर्टन थे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब